और देखिए, jaipur heritage महापौर को निलंबित कर दिया गया है। महापौर मुनेश गुर्जर का निलंबन हो चुका है, क्योंकि देखिए तलवार मुसीबत की अभी भी टकी हुई थी मुनेश गुर्जर के गले में और ऐसे में स्वायत्त शासन विभाग ने यह आदेश जारी कर दिए हैं और महापौर मुनेश गुर्जर का एक बार फिर से निलंबन हो गया है। 4 अगस्त को एसीबी ने मुनेश गुर्जर के पति को गिरफ्तार किया था। 2 लाख रुपए की रिश्वत लेते गिरफ्तारी हुई थी। ऐसे में 40 लाख रुपए से अधिक नकदी भी मुनेश गुर्जर के निवास से बरामद की गई थी। राज्य सरकार ने 5 अगस्त को जांच के लिए आदेश दिए। उपनिदेशक स्थानीय निकाय ने 16 अगस्त को अपनी जांच रिपोर्ट दी और इस जांच में पट्टे के पत्रावलियों का महापौर के निवास पर होना, पट्टे की पत्रावलियां लंबे समय से लंबित होना और 40 लाख से अधिक संदिग्ध नकद राशि महापौर के आवास से प्राप्त होना पाया गया। इस जांच के अनुसार रिश्वत मांगने की स्थिति उत्पन्न करने और रिश्वत की राशि प्राप्त करने में मुनेश गुर्जर की स्पष्ट संलिप्तता नजर आई। और इस जांच रिपोर्ट में मुनेश गुर्जर को दिया गया था नोटिस। नोटिस का जो जवाब मुनेश गुर्जर ने दिया उसे विभाग ने नहीं माना संतोषप्रद। ऐसे में मुनेश के खिलाफ शुरू हो गई है न्यायिक जांच। यानी कि देखिए मुसीबतें मुनेश गुर्जर की एक बार फिर से बढ़ती हुई नजर आ रही है। एक बार फिर से निलंबन मुनेश गुर्जर का हो चुका है। हालांकि देखिए जब जब मुनेश गुर्जर से इस पूरे मामले को लेकर बात की जाती है, उनका साफ तौर पर कहना यही होता है कि मैं बेकसूर हूं, मेरे पे तमाम तरह के जो आरोप लगाए जा रहे हैं वे पूरी तरह से बेबुनियाद है। अगर आपके पास में कोई प्रूफ है तो उसको पेश किया जाए। और ऐसे में देखिए एक बार फिर से मुनेश गुर्जर की मुसीबतें जो हैं बढ़ती जा रही है, क्योंकि जो जवाब पेश किया गया था मुनेश गुर्जर के द्वारा वो संतोषजनक नहीं पाया गया। ऐसे में ये बड़ी जानकारी, बड़ा अपडेट जो कि कल रात को ही सामने आ चुका था कि मुनेश गुर्जर को एक बार फिर से निलंबित कर दिया गया है। ऐसे में देखिए अब प्रतिक्रियाएं क्या कुछ होने वाली है, क्योंकि इस पूरे मामले के बाद से ही कई राजनीतिक बयान भी देखने को मिल रहे थे। हालांकि मुनेश गुर्जर बार बार अपनी बातों पर सफाई पेश करती हुई नजर आई। साफ तौर पर उनका यही कहना था, बार बार वो यही कह रहे हैं अभी भी कि मेरे ऊपर जो आरोप लगे हैं वो बेबुनियाद आरोप हैं और मैं पूरा प्रयास करूंगी कि इन आरोपों को जल्द ही मुझ पे से हटा दिया जाए और सबूत पेश किए जाएं। ऐसे में देखिए मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास भी इस पूरे मामले को लेकर के खुलकर उन्होंने अपनी बात को रखा था। न सिर्फ प्रताप सिंह खाचरियावास बल्कि कई ऐसे नेता थे जिन्होंने अपनी बात रखी इस पूरे मुद्दे पर, जिसके बाद मुनेश गुर्जर का बार बार यही कहना था कि मुझे फंसाने की कोशिश की जा रही है, मेरा इस पूरे मामले से कोई लेना देना नहीं है।